mubarakbeach से मेरे ख्याल से 2 मिनट की राइड के ऊपर है ये जगह। अच्छा जी, अब ये mubarakbeach से रवानगी शुरू हो गई है 9:30 बजे हमारी bhitkhori बीच के लिए। ग्लव्स उठाना अपने। बादल छटते जा रहे हैं, धूप आ रही है, इससे पहले कि शदीद धूप आए जल्दी से इस एरिया को एक्सप्लोर कर लें। ये पिकनिक की बसेस आ रही हैं, हट की तरफ जा रही हैं। अच्छा जी, यहाँ से ये रास्ता कौन सा रास्ता है देखते हैं अभी bhitkhori का। <clears throat> बड़ी बसें आई हुई हैं भाई।
लड़के बैठे हुए थे, उनसे पूछना था।
चाचा तो पूछ ले।
ये आगे पहाड़ में रास्ता ना, इसी के साथ साथ जा रहा।
नहीं नहीं, यहाँ से नहीं है, ये रास्ता है ये। अच्छा ये नहीं है। bhitkhori जाओ, bhitkhori जो रास्ता। अच्छा
पक्के रोड से आना है।
अच्छा अच्छा, ये आगे पक्का रोड है। सही है सही है सही है। यहाँ से हम आए थे और यहाँ से हमें bhitkhori की तरफ जाना है। bhitkhori का रास्ता जाता है। अच्छा मेहरबानी। असल में गूगल मैप काम नहीं कर रहा है, सिग्नल कोई भी किसी भी नेटवर्क के सिग्नल नहीं चल रहे, तो इस वजह से जो है पूछ पूछ के जाना पड़ेगा। मुबारक विलेज के साथ ही रास्ता है इसका, लेकिन ये है कि अब ये बिल्कुल गाँव के अंदर में अंदर से ही रास्ता निकल रहा है इसका। अब ये रोड को पकड़ के चल रहे हैं हम लोग। पीछे की साइड मुबारक विलेज बीच है और ये अंदर गाँव है।
ये है भाई बिल्कुल मतलब ऑफ रोड टाइप का रास्ता है, तो झाड़ियाँ आ गई। ये तो बड़ा ही खौफनाक किस्म का रास्ता है। <laughs> करची दो ना चाचा, करची दो ना। bhitkhori का रास्ता जाता है, bhitkhori. इसे पूछ यार काशिफ। ओए यहाँ से तो और भी अच्छा व्यू आ रहा है, हैं? यहाँ से तो और भी अच्छा व्यू आ रहा है। वो देख चाइना आइलैंड बिल्कुल क्लियर सामने आ गया, जबरदस्त माशाअल्लाह। भाई यही bhitkhori है मेरे ख्याल से, यही bhitkhori है। ये आ गए भाई हम bhitkhori. मुश्किल से 5 मिनट लगे, मुश्किल से 5 मिनट लगे हमें। वो सामने बस करीब ही है, ऑफ रोड रास्ता है लेकिन मुनासिब है, इतना ख़राब रास्ता नहीं है, इसीलिए आप बाइक पे आ सकते हैं। कह रहा आसान रास्ता है, मुश्किल नहीं है, बस है विलेज के अंदर से झाड़ियाँ वाड़ियाँ हैं, बीच में से झाड़ियों के बीच में से रास्ता आ रहा है। थोड़ा अजीब सा लग रहा है कि रास्ता जहाँ भी नहीं जा रहा है। ये लो भाई, यहाँ पे भी इन्होंने बैरियर लगाया हुआ है, ये तो भाई बंद किया हुआ है इन्होंने। आ जाओ आ जाओ बच्चों, bhitkhori का रास्ता बैरियर बंद है।
पैदल जाना पड़ेगा।
हैं? नहीं नहीं पैदल नहीं जा रहे हम, बाइक वाइक छोड़ के भाई। यार ऊपर से व्यू अच्छा आ रहा था,
हाँ वहाँ से
हैं? ऊपर से व्यू अच्छा आ रहा था, ऊपर ही चलते हैं। खुल्लम खुल्लम
बाइक पे ना जाए पैदल,
भाई। ये तो इन्होंने बंद किया हुआ ना बैरियर, आगे का तो रास्ता नहीं है bhitkhori आगे जाने का।
फिर कोई नहीं है,
वो आगे है ना मेन पॉइंट तो इसका, नहीं आगे अब रास्ता नहीं है, ये बंद किया हुआ इन्होंने।
ऊपर से रास्ता होगा,
या तो पैदल जाओ या फिर वापस
यही स्पॉट है। नहीं पैदल चलते हैं, आए बंद किया हुआ है।
आगे स्पॉट आगे बंद किया हुआ इन्होंने, बैरियर लगाया हुआ है।
चलो चलो पैदल चलना है और दूसरी आए।
वो वहाँ पे वो जो है ना काफ़ी लंबा है, लंबा है काफ़ी।
देखो ये भी 100 रुपये मांगी, अंदर जाने देंगे
हाँ पता कर लो या तो।
के लिए 100 रुपये लेना तो आया था, सामने बैठा हुआ झोपड़ी के अंदर सामने बैठा हुआ। बोलो पेशावर से आए कि तू जाएगा तो ये देख के तो बोलेंगे पेशावर से आए।
<laughs> देखते हैं, पता करते हैं किसी से अंदर अगर कोई है तो आगे जाएं, नहीं तो फिर।
हाँ भाईजान क्या हाल है? ठीक ठाक। इधर जाना है?
अच्छा भाई, bhitkhori का पॉइंट बंद कर दिया इन्होंने। कह रहे हैं कि आगे कुछ मसले मसाइल हुए हैं, आगे गांव हैं, तो इस वजह से bhitkhori का जो इन्होंने पॉइंट है वो कर दिया है बंद। वो कह रहे हैं यार आगे एक तो गांव ज़्यादा हो गई, आबादी हो गई है, और वो आगे कुछ प्रॉब्लम क्या मसला।
टावर वालों को मना कह रहे हैं, आगे बंदे ने डूब गए, मना कर दिया। कह रहा पर ताला लगाया हुआ पक्का, कह रहा अलाउ नहीं, कह रहा गाँव वाले खड़े हैं बोट वाले, तो इधर भी नहीं जा सकते।
हाँ अच्छा,
नहीं
तो भाई ये सीन है bhitkhori का, अलाउ नहीं है अब, bhitkhori बंद किया हुआ है फ़िलहाल। अब पता नहीं फ़िलहाल के लिए बंद किया है या परमानेंट, कोई डूब छुप गए बंदे वहाँ पे, इसलिए अब आगे नहीं जाने दे रहे हैं। भाई bhitkhori अलाउ नहीं कर रहे, कह रहे हैं आगे बंदे डूबे हैं तो अभी बंद कर दिया हमने पॉइंट। बंदे बंदे डूबे थे कुछ पिछले दिनों, तो ये पॉइंट बंद कर दिया इन्होंने। मैं कह रहा हूँ ऊपर चलते हैं, ऊपर बैठ के थोड़ी तस्वीरें वस्वीरें खींचते हैं, फिर वहाँ sonehrabeach चलते हैं। चलो भाई bhitkhori ऊपर से एंजॉय करेंगे हम। ज़बरदस्त माशाल्लाह, क्या व्यू है। हाँ पे यहाँ रुकना था ना, ये ऊपर कहाँ चले गए? और क्या, ये लोग ऊपर कहाँ निकल गए? इधर नहीं क्या?
जाओ जाओ करो, मसला नहीं है।
हाँ चलो भाई, वाह ज़बरदस्त ज़बरदस्त व्यू। नीचे खड़ी करेंगे यार। ओह ब्यूटीफुल, बहुत प्यारे, सुभान अल्लाह। थोड़ा आगे कर लूँ, पत्थर पे आ जाए आगे पार्किंग। सुभान अल्लाह यार, ये अच्छी जगह है, ये अच्छी जगह है भाई, खूबसूरत।
सामने चढ़ना है वो bhitkhori और यहाँ हमारी बाइक। अच्छा जी, bhitkhori तो नहीं जाने दे रहे क्योंकि अभी कह रहे हैं कि लास्ट कुछ दिनों पहले वहाँ पे कुछ बंदे डूब गए थे, तो उसके बाद से वो पॉइंट उन्होंने बंद कर दिया, बैरियर लगा हुआ है। तो अभी bhitkhori से थोड़ा सा पहले हम बीच में यहाँ रुकें और यहाँ के आप सीन्स चेक करें, बहुत ही खूबसूरत जगह है ये जो यहाँ बीच में आई है। मुबारक विलेज से मेरे ख्याल से 2 मिनट की राइड के ऊपर है ये जगह, है कच्चा रास्ता लेकिन बहुत ही खूबसूरत जगह है। ये चेक करें पीछे, ये हमारी बाइक हमने यहाँ पार्क कर दी है। थोड़ा सा हाइट पे लेके जाते हैं आपको। अच्छा, यहाँ पे एक कोई इशू नहीं है, mubarakbeach पे ड्रोन का मना कर दिया था उन्होंने, खामा खां की पंचायत है गांव वालों की, कोई सेंस बनता नहीं है, लेकिन बहरहाल ठीक है, मना कर दिया हमने, कहा यार पंचायत नहीं डालो आ जाओ। अब वो उधर हमारे राइड विद खुर्रम वहाँ पे ड्रोन उड़ा रहे हैं और पैसे वसूल कर रहे हैं अपने ड्रोन के। और ये व्यूज़ हैं इस बीच के bhitkhori के पास के। वो सामने जो है वो चढ़ना आइलैंड है जो यहाँ से बड़ा ही खूबसूरत दिख रहा है। इस गोप्रो के अंदर तो ज़ाहिर है इतना जूम नहीं हो रहा होगा, लेकिन हमारी आंखें जो देख रही हैं बहुत ही खूबसूरत लोकेशन है ये। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग भी इसको एंजॉय कर रहे होंगे। और बादल भी काफ़ी गहरा टुकड़ा है बादल का जो बीच में इस वक्त मौजूद है, और इस सीनरी को इसने और ड्रामेटिक बना दिया है। वो उस तरफ है bhitkhori, वो छोटा सा एक टीला दिख रहा है, ये वाला, ये bhitkhori का मेन पॉइंट है। कुछ लोग हैं वहाँ मौजूद, लेकिन वो जो वहाँ पे जो बैरियर जहाँ लगा हुआ है वो कह रहे हैं कि ये गांव वाले हैं, आउटसाइडर्स नहीं हैं। तो ठीक है, बहरहाल हमने कोई कसम नहीं खाई हुई कि हर जगह को टच करना है, जहाँ तक इजीली जा सकते हैं जाएंगे। पानी का प्रेशर काफ़ी तेज़ है। ये एक वो टब टाइप का बना हुआ है यहाँ पे आगे बीच में यू, सुभान अल्लाह, बहुत ही खूबसूरत हो रहा है इस वक्त ये जो बीच का एरिया है। समंदर की आवाज़, खामोशी, पुरसुकून माहौल। तो ये bhitkhori के पास के कुछ व्यूज़ हैं, और अगर आप आना चाहें तो यहाँ तक ज़रूर आएँ। bhitkhori ना भी आएँ तो ये mubarakbeach अगर आ रहे हैं तो इस जगह को एक्सप्लोर करना चाहिए, काफ़ी खूबसूरत जगह है ये। बस अभी हम यहाँ पे 5-10 मिनट के लिए रुके हैं, ज़्यादा देर नहीं रुकेंगे। कुछ वीडियोज़ और फोटोग्राफी करने के लिए रुके थे यहाँ पे, और उसके बाद हम जाएंगे यहाँ से sonehrabeach. sonehrabeach पे भी इतना ही 5-10 मिनट के लिए रुकेंगे, बहुत ज़्यादा ड्यूरेशन के लिए नहीं रुकेंगे। फिर वहाँ से हम फिर घरों को निकलेंगे तो वहीं पर ही इस व्लॉग का एंड करेंगे। तो बस अभी 5-10 मिनट में यहाँ से निकलते हैं और आपको सुनहरी बीच लेके चलते हैं।
चलो रेडी 1 2 3। भाई ये तो भाई बड़ी लंबी हो गई ABCD। वाह भाई वाह वाह भाई, बेहतरीन हो गया, बेहतरीन हो गया। अच्छा जी 10:45 हो गए अभी और अब हम निकल रहे हैं वापसी के लिए bhitkhori से। अब हम sonehrabeach पे 5 मिनट का स्टॉप लेंगे, आपको दिखाते हैं sonehrabeach का रास्ता थोड़ा सा, और फिर इस व्लॉग का वहीं पर ही इंशाल्लाह एंड करेंगे। अच्छा जी, मुबारक विलेज और bhitkhori से हम बाहर आ चुके हैं और बस अभी sonehrabeach भी आने वाला है, ज़्यादा दूर नहीं है, करीब ही है, यहाँ से लेफ्ट रास्ता है sonehrabeach का। अभी दिखाते हैं आपको, बोर्ड लगा हुआ है बाहर। मौसम माशाल्लाह अभी तक अच्छा है, बादल मौजूद हैं, तो एंजॉय कर रहे हैं इस वेदर को हम। I hope कि आप लोग भी इस वीडियो को अभी तक एंजॉय कर रहे होंगे, अगर अभी तक देख रहे हैं इस वीडियो को आप। बहरहाल हमने तो बहुत एंजॉय किया और बस लास्ट पॉइंट आने वाला है हमारा इस राइड का। नेक्स्ट राइड इंशाल्लाह डाम बीच की है और ग्रीन डेजर्ट बीच के नाम से है, डाम की अपोजिट साइड, यानी कि डाम का जो दूसरा किनारा है उसको ग्रीन डेजर्ट बीच भी कहते हैं। तो नेक्स्ट राइड वहाँ की हमारी है प्लान इंशाल्लाह, होपफुली 1-2 हफ्ते बाद वहाँ पे राइड करेंगे। तो उसका भी इवेंट मैं अपने पेज पे डालूंगा फेसबुक के, तो देखते हैं कब प्लान होता है फाइनल।
का बोर्ड वहाँ से आ रहे हैं, अभी जहाँ से राइट लेंगे, लेफ्ट सॉरी। हाँ आज आपको sonehrabeach का थोड़ा सा रास्ता दिखाएं। मैं भी खैर पहली दफ़ा आ रहा हूँ <clears throat> bike के ऊपर यहाँ पे, और जब गाड़ी में भी आया था तो मुझे याद नहीं है कि कैसा था, क्योंकि मैं छोटा था उस टाइम पे। और बस ये याद है कि हम यहाँ एक्सीडेंट हो गया था हमारा, एक कॉलेज की तरफ से आए थे हम लोग, और sonehrabeach पहुँचते ही वो भाई साहब पहाड़ से गिर गए, पहाड़ से नीचे गिर गए, तो फ़ौरन ही फिर वापस आ गए थे हम लोग, तो बड़ी ख्वारी हुई थी। बस वो इंसिडेंट याद है, ये लोकेशन मुझे याद नहीं है कैसी थी आगे अंदर जाके। तो देखते हैं अभी अंदर कैसे व्यूज़ हैं sonehrabeach के। sonehrabeach वैसे ज़्यादातर लोग शिकार खेलने आते हैं जहाँ तक मेरी नॉलेज में। यहाँ सुनहरी मछली जो होती है उसका शिकार अच्छा होता है, इसीलिए इसका नाम sonehrabeach है। तो बहुत अच्छा शिकार लगता है sonehrabeach का। ये इन्होंने पहाड़ काट के रास्ता बनाया है, मेरे ख्याल से शायद आगे ना जाने दें। एरिया मुझे लग रहा है कि ये आर्मी के अंडर में है, फीलिंग आ रही है मुझे कोई ऊपर बंदा खड़ा होता पहाड़ पे। हाँ हाँ हाँ, चेक पोस्ट है नहीं, बल्कि यहाँ पे भी पार्किंग देना पड़ेगी। हाँ भाई
बोले
चलो भाई, sonehrabeach 200 रुपये में एंट्री दी है। कह रहे हैं कि आर्मी वालों के गेट के अंदर ही नहीं आना, तो अंदर हम क्यों जाएंगे आर्मी वालों के गेट के, हम पागल हैं। बस एक पॉइंट देखना था यहाँ पे, वैसे तो और कुछ ख़ास नहीं है sonehrabeach पे, लेकिन आए हैं तो हमने कहा कि इस बीच को भी देखते हुए जाएं, इसको क्यों छोड़ें। ये आ गया आपका sonehrabeach, sonehrabeach.
ये है भाई sonehrabeach बीच व्यू। अच्छा जी, ये अब हम sonehrabeach पहुंच गए। यहाँ पे कुछ रिस्ट्रिक्शंस हैं, फोर्सेस बैठी हुई हैं शायद इस तरफ, तो दूसरी साइड जाने नहीं दिया। और ये बस एक छोटा सा यहाँ पे विलेज है और बस ये समंदर है। यहाँ पे लोग फिशिंग के लिए आते हैं ज़्यादातर। वैसे ये कोई पिकनिक पॉइंट वैसे नहीं है sonehrabeach जैसे दूसरे बीचेस हैं। तो ये सीन है यहाँ पे, बस ये देखना था हमें, ज़्यादा नहीं रुकेंगे, बस 2-3 मिनट में बस अब यहाँ से वापसी करेंगे। तो आपको सोचा दिखा दें sonehrabeach भी किस तरीके का है। सामने पता नहीं क्या चीज़ लगी हुई है, कोई प्लांट है। तो ये थी आज की हमारी राइड, I hope आपको पसंद आई होगी। और इसके साथ ही फिर इजाज़त दें, इंशाल्लाह जल्दी किसी अच्छी डेस्टिनेशन में मुलाकात होगी। तब तक के लिए इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।
यार मुझे तो कोई इतनी खास नहीं लगी ये जगह।